हम मेंसे बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपनी होबी में लिखते हैं कि उन्हें पढ़ना बहुत अच्छा लगता है स्टोरी बुखो, थ्रिलर नॉविल्स हो या मैगजीन, रीडिंग की आदत हमेशा ही अच्छी मानी जाती है डिजिटल प्लाटफॉर्म्स के चलते आज़कल किताबों की आदियो बुक्स भी बहुत सारी लोग सुन रहे हैं पर पढ़ने का असली मजा तो किताबों और पन्नों पर छपे अक्षरों से आता है बहुत से लोगों को नई किताबों की खुश्बू बहुत पसंद होती है जैसे मुझे भी बहुत अच्छी लगती है अब आप किसी भी तरह की रीडिंग क्यों ना करते हो किताबों के लिए आपको बुक स्टोर पे जाना ही पड़ता है और आज किस वीडियो में हम बताएंगे कि आप कैसे अपना बुक स्टोर खोल सकते हैं और इस बिसनस में काम्याभी पा सकते हैं तो क्विक सपोर्ट पे स्वागत है आप सबका चलिए आज किस वीडियो में आगे बढ़ा जाए और जाना जाए तो मारकेट और बुक प्रिंटिंग इंडस्ट्री की बात करे तो अपने देश की आबादी के लिहाज से इंडिया की रीडिंग और बुक इंडस्ट्री बहुत बड़ी है अंदाजन ये 26,000 करोड की है इंडिया में जादतर लोग अपनी पूरी जिंदगी में एक से पांच किताबे पढ़ डालते हैं स्कूल कॉलेज के पढ़ाई के अलावा भी अपने देश में लोग किताबे खरीदने के ट्रेंड में जबरदस्त उचाल आया पर छोटी जगों पे आज भी बुक स्टोर से ही किताबे खरीदने का चलन है आज भी पैन पैन से लगबार बच्चों की किताबे, स्कूल कॉलेज के माटीरियल्स, हाईर स्टुडीज की किताबे जो भी रीडिंग मटीरियल्स हमें चाहिए होता है इनके लिए हमें बुक स्टोर ढूंडने पड़ते हैं इसके अलावा भी कॉम्पिटिटिव एक्जैम्स की तयारी के लिए क्वेस्टिन बैंक, सॉल्ट पेपर्स, बुक्स, शॉर्ट नोट्स, जेनरल नॉलेज, करेंट अफ्वियर्स जैसी किताबों का ठिकाना भी एक बुक स्टोर ही होता है नर्सरी से लेकर पिएएटी तक की किताबों के लिए लोग बुक स्टोर को ही प्राइरिटी देते है अब बुक स्टोर के मामले में profit margin की बात की जाए तो एक बुक स्टोर में बहुत सारी चीजें होती है जैसी कि किताबे, pen, pencil, school materials, notebook, sports kit, office materials, खिलोने, novels, अख़बार, gift items वगेरा वगेरा तो इन में सबसे साधा demand किताबों और school materials की होती है Bookstore का business करते हुए अगर profit की बात करें तो इसमें कमाई तो होनी ही होनी है अलग-अलग items पे अलग-अलग profit margin रहता है जैसे किताबों पे 10% से up to 30 to 40% तक, school materials और notebooks पे up to 60% तक, sports goods पे up to 30 to 40% तक की कमाई होती है तो वो चीज़े जो demand में हैं और आप उनके साथ deal कर रहे हैं तो आपको इस business में मुनाफ़ा ही होगा अगर book store सही जगे पे है और आपकी एरिया में school, college, office, garment exams की तयारी करने वाले students रहते हैं तो आप हमेशा demand में रहेंगे तो अगर book store के business model की बात की जाए तो ये distributor, wholesaler और retailer इन तीन तरीकों से किया जा सकता है अगर आप distributor बनते हैं तो आप किसी एक, दो या उससे ज़्यादा companies या publishes के books अपने पास रख सकते हैं books लेने के बाद आपको schools और college को अप्रोच करना पड़ता है कि वो आपके बताए publishes की किताबे ले और किताबे पसंद आने पे अगर आपको order मिला तो आपका business grow करता है Sub distributor का काम भी लगबग distributor की तरह ही होता है और उसके बाद आता है retailer जो अपनी दुका या book store पे customers की demand को देखते हुए अपना stock रखता है और उनसे अपना profit भी निकालता है किसी भी distributor या sub distributor से stock लेने से पहले उनके terms and conditions की जानकारी ले लीजिएगा कि आपको कितना profit बचेगा अगर किताबे नहीं भी की तो वो return लेंगे या नहीं return पे आपको cash मिलेगा या उसके बतले कोई और किताब दी जाएगी टागेट अचीव करने पे आपको क्या benefits मिलेंगे और कोई tour package, gift या monetary फायदा भी होगा या नहीं award दिये जाएंगे या नहीं ऐसी बहुत सारे बाते तो किसी भी distributor से उनकी मरजी के मताबिक stock मत लेजिए अपनी financial capacity, market में demand और गोदाम की capacity के हिसाब से ही बुखा stock order करे, ताकि आप पे unnecessary burden ना आए और आप बिना headache के business कर सके आप किस राजिय में है, किस area में है और आपके वहाँ कौन से school है, कौन से board से पढ़ाई की सोविधा है उसी लिहास से आपको अपना publisher या distributor को चुनना होगा जो हिंदी, English या regional languages में हो सकते है विसे ये सब जानने के बाद अब बारी आती है investment की तो किसी भी business की सबसे बड़ी requirement होती है पूंजी यानि की business capital अगर small scale पे आप book store का business करना चाहते हैं तो 3-5 लाग की लागच से easily शुरुआत की जा सकती है पर सबसे जादा पैसे लगते हैं किताबों का stock maintain करने में आप अपने पास stock अपनी financial capacity और market की demand के लिहाज से कर सकते हैं जो 10-50 लाग या उससे भी जादा तक पहुँच सकता है इसकी कोई limit नहीं है इसके अलावा भी दुकाने बनवाने, दुकान का किराया, लाइसेंस, GST, स्टाफ की salary, सामान मंगवाने, गोदाम का किराया, maintenance, billing system जैसी चीजों पे भी खर्चा आता है इन पे भी आपका खर्चा आपकी investment की हिसाब से ही आएगा जितना बड़ा business उतना जादा investment वैसे अगर license की बात की जाए तो आपको उपना business registration लेना पड़ता है किनके नाम से business शुरू हो रहा है इसके बाद trade license आपको अपनी local authority, नगर निगम या पंचायत office से निकलवाना पड़ता है जिसका जादा खर्चा नहीं है किताबों पे या किसी भी तरह के printed books पे GST नहीं लगता है इसलिए आप अपने customers से GST चार्ज नहीं कर सकते या आप खुद customer है तो आपको GST नहीं देनी चाहिए इस बात का ध्यान रखे पर business करते समय अगर आपका business 20 लाग के yearly turnover को पहुँच जाता है आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना होगा कि आपकी location ऐसी होनी चाहिए जहां से आप अपने customer के लिए easily accessible हो सके इसलिए छोटे एरिया के market में कोशिश करें कि bus, tend, main road या किसी market complex में अपनी दुकान ली जाए जहां आते जाते लोगों की नजर में आप आसानी से आ जाए अगर किसी बड़े शहर की बात करें तो school college के सामने main market में वहाँ जहां धेल सारी किताबों की दुकाने हैं आप आसानी से दुकान खोल सकते हैं बुक स्टोर का structure भी ऐसा होना चाहिए जहां किताबों को आसानी से रखा जा सके स्कूल की किताबे एक तरफ, exams की किताबे एक तरफ, newspaper और magazines एक तरफ, office materials और sports goods इन सब का well maintained होना बहुत जरूरी है ताकि जरूरत पर चीज़े आसानी से निकाली जा सके और इस्टोर का overall look बना रहे बाकि आप decoration के लिए अपने हिसाब से खर्चा कर सकते हैं वैसे बिसनस के तरीके के बारे में बात करें तो normal buying selling के अलावा भी आपको अपने बिसनस को आगे बढ़ाने के लिए अपने तरीके ढूंडे पढ़ेंगे जैसे कि आप बाकी bookstore के मुकाबले अगर थोड़ा discount देंगे तो customer base बढ़ा सकते हैं online advertising से भी आप अपने बिसनस को logo तक पहुचा सकते हैं अगर आप बड़े bookstore या distributor के owner हैं तो किताबों की home delivery भी आप दे सकते हैं इसके अलावा भी अगर कोई किताब पढ़ चुका है और उसे अब उसकी जरूरत नहीं है तो कम rate पे खरीद से used और old books को बेज कर भी पैसे कमा सकते हैं आजकल websites काफी कम खर्चे पे बन जाती हैं तो websites भी develop करवा सकते हैं और social media के जरिये भी अपनी marketing कर सकते हैं जैसे नई किताबे आने पे, नया stock आने पे, नया edition आने पे, offers या discounts की details आप Facebook या Instagram पर शेयर कर सकते हैं पेमिंट के लिए cash के अलावा आप credit and debit card और बाकी जितने भी digital payment modes है वो जरूर से रखिएगा ताकि लोगों को payment के जाधा options मिले जरूरत के हिसाब से खुद को हमेशा तयार और updated रखिए इससे आपको बहुत सारा फाइदा होगा अगर आपके असपास tuition का culture है तो tuition पढ़ाने वाले teachers से आपका relation आपको business growth इस तरह दे सकता है कि teacher अपने students को आपकी store पे बतार customer divert करके और आप teacher से थोड़ी profit share कर सकते है आगे franchisee business की बात करे तो लोगों में किताबे पढ़ने की दीवान की कभी खतम नहीं होगी इसलिए आपको हर बड़े शहर में कोई ना कोई popular किताब की दुकान तो मिल ही जाएगी जहां पर किताबों का collection देख के दिल खुश हो जाता है ऐसा ही एक नाम है Crossword और इनके store देश भर के लगबग सभी शहरों में मिल जाएंगे तो अगर ऐसे popular bookstore का franchisee model अविलेबल है तो आप inquiry करके अपने शहर में भी franchisee ले सकते है Crossword की website पे franchisee inquiry का option है आप अगर interested है तो वहाँ से सारी जानकारी जोटा सकते है अब आगे बात करते हैं newspaper service और sports goods की जब भी लोगों को अगपार पढ़ना होता है तो वो आसपास कोई bookstore ही ढूनते है क्योंकि अकसर bookstore पे newspaper और magazines मिल जाते है इसलिए आपके साब से जो newspaper popular है वो अपने पास रखे और उनकी home delivery की facility भी आप दे सकते है magazines में भी cooking, fashion, makeup, women-centric, page 3 और sports magazines लोगों को पढ़ना बहुत अच्छा लगता है इसलिए इनका भी अच्छा collection आपके पास होना ही चाहिए विसे कोई ऐसी चीज जिसकी demand बहुत कम है तो किसी एक customer की request पे उसे लाने से पहले advance ले लीजिए या जब तक वो दो-तीन बार inquiry ना कर ले तब तक सामान मत मंगवाईए पता चला कि आपने सामान तो मंगवा लिया और customer दुबारा आया ही नहीं तो नुकसान होना तै है इसके अलावा खिलोने sports goods, bag ball, football, sports shoes और office materials की भी अच्छी demand रहती है तो वहाँ से भी business बढ़ाने का मौका रहेगा दीरी-दीरे market में आपकी बढ़ती popularity के बाद आप wholesale या supplier वाले model में भी जा सकते हैं ताकि अगर आपके असपास कोई और छोटी दुकान खुले तो आप उन्हें चीजें deliver करके profit कमा सके इस business में उतरने से पहले आपका खुद का market research और bookstore के business को समझना बहुत जरूरी है इसके लिए आप अपने किसी जानने वाले की help ले सकते हैं जब आपकी जानकारी आपका confidence बढ़ाने लगे तो आप अपने कदम आगे बढ़ा सकते हैं आपके area में क्या हो रहा है, कौन सा school खुल रहा है, कौन सा नया office खुल रहा है इन सब की जानकारी आपको होनी चाहिए ताकि आप आगे बढ़ सके, उन्हें अपरोच कर सके और उन्हें ये assurance दे सके कि उन्हें आप से सामान और आपकी service क्यों लेनी चाहिए याद रखिए कि business आपके stock से नहीं, आपके बनाए relationship से चलती है तो मेद करते हैं दोस्तों, इस case study वीडियो से आपको book store खोलने के लिए सारी जरूरी जानकारियां मिल गई होंगी ये जानकारी वीडियो कैसा लगा, comment box में लिख करके जरूर शेयर कीजिएगा साथ ही साथ अगर और भी कोई topic है जिस पर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो please वो आप हमें लिख भीजिए मिलेंगे बहुत जल्दी ही तब तक के लिए subscribe करके bell icon को प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी जानकारी कभी भी आप मिसना करे रूवी आपसे मिलेगी अगली जानकारी अगले वीडियो के साथ अभी के लिए कहूंगे आपसे धन्यवाद